लोगों ने अपने chapter chemical reaction and equation में बात की थी केमिकल एंड physical चेंज के बारे में। केमिकल चेंज के बारे में हमने कहा था केमिकल चेंज वो चेंज है जिसमें कि हमें कोई एक नया सब्सटेंस मिल जाता है जिसकी प्रॉपर्टी एकदम डिफरेंट होती है पुराने सब्सटेंस से। जबकि फिजिकल चेंज वो चेंज है जिसमें कि हमारे पास केवल स्टेट में, फिजिकल स्टेट में, साइज में, शेप में ही चेंजेस होते हैं, हमें कोई नया सब्सटेंस नहीं मिलता है। इसी तरह से हमने बात की थी केमिकल रिएक्शंस के बारे में। केमिकल रिएक्शंस वो प्रोसेस है जिसमें एक या एक से ज़्यादा सब्सटेंस आपस में मिल करके बिल्कुल ही डिफरेंट एक या एक से ज़्यादा सब्सटेंस फॉर्म करते हैं जिनकी प्रॉपर्टी बिल्कुल ही डिफरेंट होती है। जैसे कि हम लोगों ने एग्जाम्पल दिया था, अगर हम लोग हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दोनों को मिलाएं तो हमें वाटर फॉर्म होता है जिसकी प्रॉपर्टी हाइड्रोजन से और ऑक्सीजन से बिल्कुल डिफरेंट होती है। इस तरह से हम लोग जब आगे बढ़ते हैं इस टॉपिक पे तो आज हम लोग सीखेंगे रिप्रेजेंटेशन ऑफ chemical reaction. एक chemical reaction को हम रिप्रेजेंट कैसे कर सकते हैं, इसके लिए हमारे पास दो मेथड है। पहला मेथड है जैसे कि वर्ड इक्वेशन और दूसरा मेथड है in the form of chemical equations. दोनों के बारे में बात करेंगे हम लोग। जैसा कि इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी हमें रिप्रेजेंटेशन ऑफ chemical reaction की। एक हमारे पास एग्जांपल है जहां पे हमने एक रिएक्शन को लिखा हुआ है जिसमें कि जिंक मेटल रिएक्ट कर रहा है हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ में और वो फॉर्म कर रहा है जिंक क्लोराइड और हाइड्रोजन गैस। अब इसमें हम लोग देख रहे हैं कि ये काफ़ी लंबा प्रोसेस लिखा गया है, इस तरह से बहुत सारी रिएक्शंस को एक साथ लिखना पॉसिबल नहीं था। तो इसके लिए दो मेथड बनाए गए। पहला मेथड बनाया गया वर्ड इक्वेशन। इसमें अगर हम वर्ड्स की फॉर्म में इसी इक्वेशन को लिख दें तो वो वर्ड्स इक्वेशन हो जाएगी। जैसे कि जिंक, जिंक को हम zinc plus hydrochloric acid gives zinc chloride and hydrogen gas. अगर हम इस फॉर्म में इसी रिएक्शन को लिख देंगे तो ये वर्ड्स की फॉर्म में है तो ये वर्ड इक्वेशन कही जाएगी। एकदम सिंपल है। अगर हम वर्ड्स की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर दें किसी भी एक तरीके की इक्वेशंस को, रिएक्शंस को, तो उसे हम कहेंगे वर्ड इक्वेशन। जबकि अगर हम इन्हीं के सिंबल और फॉर्मूले के फॉर्म में यूज़ करें, इन्हीं को अगर हम सिंबल या फॉर्मूले के फॉर्म में यूज़ करें तो हम उसे कहेंगे केमिकल इक्वेशन। इस तरह से रिप्रेजेंटेशन ऑफ chemical reaction हमारे लिए कह सकते हैं कि हम इसको concise representation, concise representation that is called chemical equation या वर्ड इक्वेशन। किसी भी रिएक्शन का कॉन्साइज रिप्रेजेंटेशन करना ही हमारे लिए वर्ड इक्वेशन या केमिकल इक्वेशन है। केमिकल इक्वेशन में हम फॉर्मूला या फिर उस एलिमेंट या एटम का हम यूज करते हैं सिंबल। ठीक है, अब आगे हम लोग बात करेंगे इसके, ठीक है, तो इस तरह से एक chemical reaction को लिखने के लिए हमारे पास कुछ स्टेप होते हैं, जैसा कि हम बताते हैं। नीचे का एग्जांपल लेते हैं हम इक्वेशन का, Zn plus HCl gives ZnCl2 plus H2 gas, ठीक है, इसको लिखते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास कुछ स्टेप हैं, जैसे हम अगर बात करें रिएक्टेंट की, अब हमारे पास एक नया वर्ड आता है रिएक्टेंट। पहले हम समझ लेते हैं, फिर हम लोग बात करेंगे इन टर्म्स की। जैसे अगर हम लोग बात करें लेफ्ट हैंड साइड में, एक बीच में सेंटर में एरो से हमने दो पार्ट्स में डिवाइड कर रखा है रिएक्शन को, एक इसका लेफ्ट हैंड साइड है और एक हमारे सामने राइट हैंड साइड है। लेफ्ट हैंड साइड में जो भी हम लिखेंगे उसको हम लोग कहते हैं रिएक्टेंट्स, और राइट हैंड साइड में हमने जो भी लिख रखा है उसे हम कहेंगे प्रोडक्ट। तो हमारे पास दो टर्म आए अभी, रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट्स, ठीक है। तो हम लोग बात करते हैं रिएक्टेंट्स की। यहाँ पे हमने इक्वेशन अभी बैलेंस नहीं की है, इसको हम अभी आगे सीखेंगे, फिर भी हो सकता है कुछ लोग इस पे ऑब्जेक्ट हम यहाँ पे बैलेंस कर देते हैं, ऑब्जेक्शन से पहले ही हम इसको बैलेंस कर देते हैं। बैलेंस करना अभी हम लोग आगे इस चैप्टर में सीखेंगे कि कैसे एक रिएक्शन को हम लोग बैलेंस कर सकते हैं, लेकिन फिर भी हम यहाँ बात कर रहे हैं रिएक्टेंट्स के। रिएक्टेंट्स क्या होते हैं? यूजुअली रिएक्टेंट्स को हम लोग लेफ्ट हैंड साइड में लिखते हैं और जो प्रोडक्ट्स होते हैं उन्हें हम राइट हैंड साइड में लिखते हैं। रिएक्टेंट्स वो सब्सटेंस हैं जो एक chemical reaction में पार्टिसिपेट करते हैं। पहला रिएक्टेंट्स वो सब्सटेंस हैं जो रिएक्ट, रिएक्शन में क्या करते हैं, they participate in chemical reaction. पहला, ये रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं। दूसरा, रिएक्शन के दौरान ये धीरे-धीरे या तो इनका अमाउंट कम हो जाता है या फिर ये धीरे-धीरे खत्म हो जाते हैं, कंज्यूम हो जाते हैं, समाप्त हो जाते हैं। तो रिएक्टेंट्स वो होते हैं जो chemical reaction में पार्टिसिपेट करते हैं, जिनका अमाउंट या तो धीरे-धीरे डिक्रीज हो जाता है या फिर पूरी तरह से कंज्यूम हो जाता है, ठीक है। और यूजुअली इनको हम chemical reaction, अ, chemical reaction में लेफ्ट हैंड साइड में लिखते हैं। बात करते हैं अगर प्रोडक्ट्स की, तो प्रोडक्ट्स में जो भी रिजल्ट मिलता है हमें chemical reaction के दौरान, जो भी हमारे सामने फॉर्म होता है या जो chemical reaction के दौरान हमारे सामने अपीयर होता है, हम उसे प्रोडक्ट्स कहते हैं। प्रोडक्ट्स को यूजुअली हम लोग किधर लिखते हैं, राइट हैंड साइड में लिखते हैं। तो हमारे लिए ऐसा होता है कि प्रोडक्ट्स का अमाउंट chemical reaction के दौरान क्या होता है, इंक्रीज होता है। तो इस तरीके से अगर हम लोग देखें तो रिएक्टेंट और प्रोडक्ट्स में एक चीज़ हम ध्यान में रख सकते हैं कि ये पार्टिसिपेट करते हैं chemical reaction में और प्रोडक्ट्स हमारे सामने फॉर्म होते हैं chemical reaction में। इनका अमाउंट धीरे-धीरे डिक्रीज होता है और प्रोडक्ट्स का अमाउंट धीरे-धीरे इंक्रीज होता है। इस तरह से हम देखें तो इन्हें हम रिएक्शन में, एक chemical reaction में लेफ्ट हैंड साइड में लिखते हैं, जबकि प्रोडक्ट्स को हम अपने chemical reaction में राइट हैंड साइड में लिखते हैं। तो इस तरह से एक chemical reaction को लिखने के लिए अगर हमारे पास दो या दो से ज़्यादा सब्सटेंस हैं तो हम उनके बीच में प्लस का साइन लगाएंगे उनको इंडिकेट करने के लिए, और प्रोडक्ट और रिएक्टेंट्स को, अ, बीच में डिफरेंस बनाने के लिए हम एरो का यूज़ करेंगे। एरो के हेड साइड में हमारे प्रोडक्ट होगा, एरो के टेल साइड में हमारे सामने रिएक्टेंट होगा। इस तरह से हम देखेंगे तो प्रोडक्ट, प्रोडक्ट में भी अगर हमारे पास दो या दो से ज़्यादा सब्सटेंस हैं फॉर्म हुए हैं तो हम उनके बीच में, अ, अलग करने के लिए प्लस का साइन लगाते हैं। प्लस अगर हमारे पास कोई सिंबल रिप्रेजेंटेशन है जो कि हम एक रिएक्शन को कैसे और इन्फॉर्मेटिव बना सकते हैं उसमें सीखेंगे, लेकिन फिलहाल ये एरो यहाँ पे दिखाता है अपसाइड एरो कि यहाँ पे एच टू गैस बन रही है, ठीक है। तो इस तरह से हम एक chemical reaction को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग आज सीखे हैं कि एक रिप-, रिएक्शन जो है, chemical reaction जो है, उसका रिप्रेजेंटेशन किस तरीके से हो सकता है एक वर्ड इक्वेशन की फॉर्म में और एक chemical equation की फॉर्म में। फिर हमने जाना कि हमारे सामने रिएक्टेंट्स क्या हैं और प्रोडक्ट्स क्या हैं। रिएक्टेंट और प्रोडक्ट्स के बारे में हम लोग अभी नेक्स्ट वीडियो में फिर से एक बार बात कर लेंगे।